Hello and welcome friends, this is ampachouri and you are watching Masters in Ethical Hacking YouTube channel. तो Friends, आज हम बात करने वाले हैं wordlist के बारे में, wordlist को ऑटोमेटिक जनरेट करने के बारे में, या किसी भी particular website के हिसाब से wordlist किस तरह से बनाई जा सकती है इस चीज़ के बारे में, और वो सारा कुछ करेंगे हम प्रैक्टिकली। लेकिन Friends, प्रैक्टिकली शुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा, सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि जो wordlist है वो क्या होता है। Friends, wordlist कुछ ऐसे वर्ड्स का कॉम्बिनेशन होता है जो कि बहुत सारे लोग आईडी और पासवर्ड के रूप में इस्तेमाल करते हैं। इसे आप ऐसे समझ सकते हैं कि जब भी कोई अटैकर या हैकर किसी भी website को हैक करता है तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ उसके लिए आईडी और पासवर्ड्स होते हैं। अगर उसे वो आईडी और पासवर्ड मिल जाएं तो उसके लिए उस website पे काम करना, उस पर कंट्रोल बनाना बहुत आसान हो जाएगा। तो ऐसा करने के लिए वो अलग-अलग तरह के अटैक्स करता है। इसमें बहुत बार मैंने भी आपको कई वीडियोस के ज़रिए बताया है, डिक्शनरी अटैक है, ब्रूट फोर्स अटैक है, रेनबो टेबल्स हैं, इस तरह की जो चीज़ें हैं उस हैश, तो उस तरह की चीज़ों का वो इस्तेमाल करता है। अब मैं आपको बताना चाहूँगा कि Friends, ब्रूट फोर्स अटैक या डिक्शनरी अटैक जैसी चीज़ें क्या होती हैं। तो Friends, डिक्शनरी अटैक में क्या होता है, डिक्शनरी के अंदर यूज़ होने वाले जितने मैक्सिमम वर्ड्स होते हैं वो होते हैं, और उस अटैक के दौरान जब भी उसके आईडी और पासवर्ड को कैप्चर करने के लिए उस अटैक को किया जाता है, अगर डिक्शनरी में से किसी भी शब्द का इस्तेमाल किया गया होगा तो वो आंसर आपके सामने आ जाएगा कि इसका आईडी या पासवर्ड ये है। और ब्रूट फोर्स अटैक में क्या होता है कि इसमें डिक्शनरी के अलावा बहुत सारे स्पेशल वर्ड्स होते हैं, लाइक बहुत सारे लोग हैं जो अपना यूज़र नेम रखेंगे एडमिन, एडमिनिस्ट्रेटर, पासवर्ड को पासवर्ड ही वो रख लेते हैं, या फिर admin at the rate one two three रख लेते हैं। तो इस तरह के वर्ड्स का बहुत बड़ा कॉम्बिनेशन होता है। तो ये वर्ड्स क्या वन बाय वन ट्राई करते हैं और जो वर्ड मैच हो जाता है वही उसका आईडी और पासवर्ड होता है। अब यहाँ पे क्वेश्चन ये आता है, ब्रूट फोर्स जैसे जो अटैक हैं उन्हें पूरा होने में कई बार अगर आप टाइमिंग को देखें तो कई बार वो दिखाता है कि एक साल का टाइमिंग लगेगा, जो कि बहुत बड़ा टाइमिंग है। अब यहाँ पे क्वेश्चन ये है कि वो तो पहले से बने हुए हैं, अगर कोई भी particular website मेरे को हैक करनी है और मुझे पता है कि उसमें इन वर्ड्स का इस्तेमाल किया जा सकता है, तो उस particular website के हिसाब से हम खुद की wordlist कैसे जनरेट कर जनरेट कर सकते हैं। खुद की wordlist particular website के हिसाब से जनरेट करने का जो मेथड है वो मैं आज आपको बताऊंगा। तो ये वीडियो होप सो आपको पसंद आएगा, शुरू से अंत तक पूरा देखिएगा, ज़्यादा बड़ा नहीं है, बहुत छोटा सा वीडियो मैंने रखा है ताकि आप उसे आसानी से समझ सकें और अप्लाई कर सकें। तो Friends, सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पे एक टूल जो है वो आपको इंस्टॉल करना है, ऑलरेडी इंस्टॉल होता है तो आप उसे थोड़ा अपडेट भी कर सकते हैं। यहाँ एक कमांड देनी है हमें apt get install, अगर ये इंस्टॉल होगा तो हमें दिखा देगा, अगर इंस्टॉल नहीं होगा तो इंस्टॉल हो जाएगा। तो हम यहाँ पे कर रहे हैं सी ई डब्ल्यू एल, इस टूल का नाम है।
तो ये आप देख सकते हैं कि ऑलरेडी इंस्टॉल है, न्यूएस्ट वर्जन है इसका। अगर न्यू नहीं होता, ओल्ड होता तो ये अपडेट हो जाता। अब हम बात करेंगे इसे यूज़ करने के मेथड्स के बारे में। तो जैसा कि आप सभी जानते हैं, माइनस एच कमांड से हम इसकी जो यूज़ करने के तरीके हैं वो देख सकते हैं कि इस टूल को किस तरह से इस्तेमाल किया जा सकता है। आप यहाँ देख सकते हैं इस टूल के इस्तेमाल करने के जो भी तरीके हैं, लाइक हेल्प एच यूज़ करेंगे, keep the download file के यूज़ करेंगे, डेप्थ के लिए आप एक्स यूज़ करेंगे, ऑफ साइट के लिए ओ यूज़ करते हैं, राइट के लिए डब्ल्यू और you for user agent. तो इस तरह की जो इसके वर्ड्स हैं, मतलब इस तरह से आप इसे यूज़ कर सकते हैं। प्रॉक्सी यूज़ करना है तो आप प्रॉक्सी भी ले सकते हैं। अब मैं आपको बता रहा हूँ कि जैसे मैंने आपको पहले बताया, किसी भी particular website के हिसाब से मुझे जानना है कि भाई इसकी मैक्सिमम पॉसिबल जो wordlist है क्या हो सकती है। मान लीजिए एक website है और उस website के हिसाब से जो ऑटोमेटिक wordlist है वो जनरेट मुझे करनी है, तो वो कैसे करेंगे। तो Friends यहाँ मैंने कमांड दी है, डब्ल्यू मैंने इसे लिखा है, आपने को पता होगा राइट हम कर रहे हैं। राइट करने के लिए मैंने जो फाइल थी उसे नाम दे दिया पास डॉट टी एक्स टी। उसे आप नाम अपनी ज़रूरत के हिसाब से कुछ भी दे सकते हैं। टी एक्स टी इसलिए दिया क्योंकि वो टेक्स्ट फाइल के रूप में सेव हो जाएंगे, जितने भी मैक्सिमम कॉम्बिनेशन बनेंगे सेव हो जाएंगे। अब आपको यहाँ लिखना है website का नाम। कोई भी ऐसी website जिसकी आपके पास परमिशन है वो आप website का नाम यहाँ पे लिख सकते हैं। ऐसा नहीं है कि किसी की भी website पे आप ये चीज़ें ट्राई करके देखें। तो यहाँ आपको website का नाम लिखना है और एंटर कर देना। एंटर करने के बाद थोड़ा सा टाइम लगेगा, और क्योंकि मैक्सिमम पॉसिबल जो कॉम्बिनेशंस हैं वो निकाल रहा है वहाँ से, तो उसमें थोड़ा बहुत टाइमिंग लग सकता है। मुश्किल से ये नेट की स्पीड के ऊपर भी डिपेंड करता है। Minimum one minute, two minute, five minute last, इससे ज़्यादा टाइमिंग तो नहीं लेता है, और ज़्यादा ही स्लो है तो ज़्यादा टाइमिंग ले सकता है। तो आप देखेंगे कि ये कमांड रन अप हो गई है। तो एक तो मैंने पास एक तरीका मैंने आपको बताया कि मैक्सिमम पॉसिबल जो कॉम्बिनेशन है पासवर्ड के वो हमें यहाँ पे दिखाएगा। दूसरा तरीका ये है कि आप इसे मैक्सिमम, अगर आप ये देखना चाहते हैं कि भाई चार वर्ड का कॉम्बिनेशन देखना है या फिर पांच वर्ड के पासवर्ड का कॉम्बिनेशन देखना है, तो वो हम कैसे करेंगे। तो मैंने एक और फाइल का नाम दे दिया एम ई एच, और अब हम जो देखना चाह रहे हैं यहाँ पे जो डिफरेंट है वो ये है कि हम देखना चाह रहे हैं मैक्सिमम फोर वर्ड के कॉम्बिनेशंस में जो फाइलें हैं वो कौन-कौन सी हो सकती हैं। तो चार वर्ड के पासवर्ड के कॉम्बिनेशन में ये आपको दिखाएगा कि मैक्सिमम कौन सी वो टेक्स्ट मतलब wordlist है, ये ऑटोमेटिक जनरेट करेगा मैक्सिमम चार वर्ड्स को लेकर। तो पहला था, था और मैक्सिमम जितने हो सकते हैं, चाहे चार या पाँच या छः, कितने भी वर्ड का कॉम्बिनेशन हो सकता है। अब ये चार वर्ड के कॉम्बिनेशन को लेकर हम काम कर रहे हैं। तो जैसे ही मैंने एंटर किया, सेम इसमें भी थोड़ा सा टाइमिंग लगना, वन और टू मिनट्स लास्ट, और उसके बाद ये दोनों फाइल टेक्स्ट के रूप में हमारे कंप्यूटर में सेव हो जाएंगी और ऑटोमेटिक जो wordlist है वो जनरेट हो चुकी होगी, यानी कि मैक्सिमम जो कॉम्बिनेशंस हैं उस website को लेकर इसने बना दिए होंगे। तो बहुत ही बेहतरीन टूल है, ऑटोमेटिक पासवर्ड का wordlist की जो कॉम्बिनेशन है वो आपको जनरेट करके देता है। अब मैं आपको दिखा देता हूँ कहाँ वो फाइल्स आई होंगी। तो हम फाइल वाले टॉपिक पे गए हैं, फाइल वाले टॉपिक पे जाने के बाद आप यहाँ देख सकते हैं, एक तो पास जो मैंने बनाया था और दूसरा MEH के नाम से। तो आप इन दोनों पे क्लिक करके देखिए, जो मैक्सिमम wordlist के कॉम्बिनेशंस हैं वो इसने बना के आपको दे दिए होंगे और आप इन्हें इस्तेमाल कर सकते हैं। आप देख सकते हैं कितना सारा मतलब इसने कॉम्बिनेशंस बना के दिए हैं और आप इन्हें अपनी wordlist के रूप में इस्तेमाल कर सकते हैं। और ब्रूट फोर्स अटैक है या फिर और भी अलग-अलग तरह के जो अटैक्स हैं उससे करने में इन चीज़ों को आपको हेल्प मिलेगी। तो एक तो ये हो गया। दूसरा मैंने बोला था फोर वर्ड कॉम्बिनेशंस को लेकर बनाना है, आप फोर वर्ड, फाइव या सिक्स वर्ड्स लेकर भी बना सकते हैं। तो लगभग वही है। डेफिनेटली यहाँ वर्ड्स का कोई ख़ास ज़्यादा मीनिंग होता नहीं है कि लाइक फोर है फाइव है। ऑलरेडी आप अलग-अलग टूल्स का मतलब अलग-अलग कमांड्स के ज़रिए इस तरह का जो काम है वो करके देख सकते हैं। तो Friends, ये था हमारा आज का वीडियो कि ऑटोमेटिक किसी भी website को लेकर wordlist किस तरह से जनरेट की जा सकती है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो और आप चाहते हैं ऐसे ही बेहतरीन वीडियोस आपको मिलते रहें तो देखते रहिए YouTube channel masters in ethical hacking. और आपकी जो भी बातें हैं वो हमें comment बॉक्स में लेकर comment कर सकते हैं। Thank you, good bye.